आज के इस tutorial में friends हम बात करेंगे एक wedding album template के बारे में यानि कि एक template बनाना मैं आपको सिखाऊंगा जिसमें आप pre-wedding या फिर wedding के जो DM होते हैं वो आप कैसे create करेंगे तो friends से मैं एक नई फाइल बना लेता हूँ यह देखिए मैंने 36 बाई 12 की एक फाइल बना ली है मैंने create कर लिया है ठीक है इस टाइब से आपको एक फाइल create कर लेनी है उसके बाद मैं layer panel यहां से मैं open कर लेता हूँ ठीक है तो friends मैं आपका album design coach विनोट सैनी multi talent video मैं आपका स्वागत करता हूँ तो अभी देखिए friends की इसमें सबसे पहले मुझे क्या करना है कि मुझे एक idea लेना है कि मुझे किस type का design बनाना है तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि इसमें एक gradient fill करूँगा यानि कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए एक gradient आगया टूल वार में और यहाँ से मैं gradient कोई भी ले लेता हूँ जो मुझे यह जो मेरा already जो select है उस type का मैं ले लेता हूँ जैसे यह वाला ले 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 मैंने यह फिर यह red ले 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 चलो ठीक है और इसको मैंने drag and drop कर दिया इसके बारे में मैंने काफी ज़्यादा यहाँ से बता दिया है कि आप अगर center से अगर कुछ करेंगे तो देखे gradient अलग यूज होगा यह gradient करोगे तो अलग यूज होगा liner, radial, angle, ठीक है यह यह हमने drag कर दिया अब कैसे भी आप इसको drag कर सकते हो यह देखे जितना बड़ा आप लेंगे उसी type से यह gradient करेगा तो मैंने यह वाला create कर लिया यह देखे ठीक है यह brush tool आगी है हमारी brush tool पर right click करेंगे Photoshop का कोई भी वर्जिन हो उस पर आप यह कर सकते हो तो इसमें आपको कोई भी एक brush ले ले लेनी है जिसे माले में ड्राइ मीडिया में यह वाले brush मैंने create कर लिया है ठीक है यह वाला brush मैंने ले लिया है और इसको मैंने बड़ा कर लिया है थोड़ा सा brush को brush का color मैंने कर लिया है थोड़ा सा step से तो ये देखिए ये brush हो गया मचा रहा हूँ कि ये brush यहाँ पर मैं apply करूँ तो देखिए ये मैंने apply किया यहाँ पर इसको जितनी देर मैं यहाँ पर mouse को अगर press करके रखोंगा इतना ही यह design बनता चला जाएगा यह देखिए इसको मैं हिला रहा हूँ हलका हलका तो यह देखिए यह design create हो रहा है हलका हलका अब देखना है इसमें हम फोटो भी एक फिल करेंगा और उसके बाद मैं आपको इसको एक extra design create करके कैसे हम उसको apply करेंगे वो मैं इस पर बताऊंगा आपको यह मैंने mouse को काफी जदा है हम पर apply कर दिया है control T किया मैंने और इसको right click करके warp करके और इसको थोड़ा सा size को अपने को जैसे जैसे adjust करना है वैसे वैसे adjust कर लीजिए यह देखिए ठीक है यह एक तरीका हो गया यह मैंने हलका सा इस पर create किया है और इसको मैंने थोड़ा सा इसको बढ़ा कर देता हूँ यहां तक ठीक है अब क्या करना है मुझे कि shapes में जाना rectangle में ही rectangle में देखिए कि custom shape में जाना है custom shape में आप किसी भी परकार के design ले सकते हैं तो मैं यह वाला rectangle ले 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 तो हूँ एक बार यह वाला मैंने rectangle लिया ड्रैक किया मैंने ठीक है control T करके control T करके और इसको sorry यह वाला नहीं हमें square में चीए pure square में चीए तो यह rectangle और ड्रैक किया यह आ गया control T और इसको हम 45 डिगरी पे इसको हमने क्या किया कि angle इसका change कर दिया हमने 45 डिगरी पे अभी देखना 45 पे हमने इसको change किया है friends सी तो हमें क्या करना है कि इसको तो थोड़ा से हापलाई करना है और इसको यहां ले आना है और आर दबाके और center point हमें create कर लेना है ठीक है यहां पे इसको मैंने apply किया छोटा सा sorry यह वाला ठीक है अब क्या करना है इसको हमें कि stroke लगाना है तो stroke मैंने यहां पे white stroke ले लिया है यहां पे ok किया inside यह वाला stroke मैंने यहां पे create कर दिया है आपको समझ में आ गया लगा इस ट्रोक के बाद में हम क्या करेंगा फ्रेंड्स से हलका सा इसमें drop shot लगा देगे हलका सा drop shot हमने पिछे लेगे इसको और यह आया ok कर दिया यह देखिए यहां तक clear आपका stock को थोड़ा सापको कम कर लेना है यानि कि 30 का मैंने pixels का stock इस पे create कर दिया एक तो यहां पे हो गया एक इसका duplicate बना के और यहां पे create कर दिया इसको थोड़ा से इसी के पास में बगल में बिल्कुल और उसका align कर दीजिया आपके यह align कर दिया मैंने और एक इसके वापस इसके पास में और इसको मैंने क्या किया थोड़ा सा बढ़ा कर दिया ठीक है इसकी size थोड़ इसी और छोटी करनी है यह हो गया तीनों को पकड़के इसको इसको और इसको इन तीनों को डाकन ड्रॉप करेंगे यहां पे तोड़ा सा इसको बढ़ा करेंगे अब देखिए इस पे थोड़ा सा effect लगाएंगे हम यानि कि इसके पास में इसके पास में हमें दो layer का effect लगाना है यानि कि इसी का एक duplicate किया Ctrl-J किया मैंने और इसको इधर ले आया मैं और इसके पास में ले गया और थोड़ा से इसको छोटा कर देते हैं ठीक है यह clear अब देखिए इसको stroke लगाएंगे हम इस पे वापस से stroke यह है इसका stroke हम बढ़ाएंगे यहां पे stroke हमने बढ़ा दिया है OK किया अब देखिए यहां पर मैंने एक बार पहले भी मैंने बताया था मेरे एक tutorial में कि अगर आपको opacity कम करना है तो पूरा opacity कम हो जाएगा पूरे design का और stroke आपका proper रहे तो आपको fill का काम लेना है फिल जो है वो zero कर देनी है आपको यह मैंने zero कर दी जीरो कर दी आपका stroke सिर्प नजर आ रहा है तो stroke को वापस हम यहां पे click करेंगे तो stroke का color कोई भी आप लगा सकते है जो color आपको अच्छा लगे जैसे मानली जी मुझे यह व में आगया होगा आपके ठीक है अब मैं यह चाह रहा हूँ इसके अंदर हमने कोई photo fill करनी है तो एक photo में ले लेता हूं यहां पे यह वाला और वही control T करके इसमें paste कर दिया मैंने यह देखिए जो हमने brush tool से हमने create किया था उससे हम यहां पे चेंज कर लिया है इसको अब यहां पे कोई भी text आप लिख सकते हो आगे की यहां पे design और हम create करेंगे तो यहां पे यह हमने एक छोटा सा text यहां पे लिखा है ठीक है इसका color आप चाहो तो step का ले सकते हो अगर आप background से मिलता जुलता color लेते हैं कोई भी background से मिलता जुलता color लेते हैं तो आपकी design थोड़ इसी unique दिखेगी अच्छी दिखेगी copy और यहां पे मैंने इसको paste कर दिया फिर paste कर दिया फिर paste कर दिया फिर paste फिर paste तो यह मैंने एक design वापस से टेक्स्ट के उपर मैंने थोड़ा सा काम किया है यह देखिए अब यहां पे आपको क्या करना है जैसे मान लीजिए कि मुझे कोई feather टाइप में जैसे मान लीजिए कि एक idea दे रहा हूं आपको यह मैंने round shape लिया यहां पे एक round shape लिया ठीक है round shape को मैंने कह किया यहां पे drag करके और इसको और बढ़ा दिया है मैंने यह देखिए ठीक है अब वही web tool काम में आई है हमारी web tool को काम में लेके आप इसको तो ओड़ा से यह बढ़ा देजिए यह कर दीजिए इस type की design काफे लोगों को पसंद है बहुत सी जगे ऐसी design चलती है और यह drag किया हमने web किया वापस से और change किया यह देखिए अभी यह थोड़ा सा unique लगने लग जाएगा आपको भी बीच में से हमने इसको यहां तक कर दिया है अब देखिए इसमें क्या करना है आपको यह design ऐसे create हुआ है कंट्रोल जे किया इसका एक duplicate किया और इसी को निचे लाके और इसकी opacity हमने change कर दिये यह देखिए इसमें अब आपको कोई भी images आपको जो लगानी है उस type की images आप लगा सकते हैं जैसे यह वाली image हमने इस पे drag and drop कर दिया है hold control Z वही तरीका पर बढ़ा कर दीजिए जितना आपको चाहिए और इसी image को आपको masking करना है बी प्रेस किया और masking remove ठीक है और masking remove नहीं करना है तो remove कर दिया आपने इसको layer को और right click करके रिश्टेसाइज layer और erase रटूल इसमें काम में ले लीजिए यह देखिए ठीक है यह match हो गया इसमे क्लिक किया टैप को सब्सक्राइज किजिए कि कि कर्ष्टम शेप पर गया और यह वाले शेप ले लेता हूं मैं ड्रेक किया है आपे आगया यह color तो जरूरी यह आप काफि यह यह तीन पतियां है इस टैप से यह देखिए यूनिक हो गया और यहां पर लेकर आया मैं यूनिक हो गया ठीक है आगा शेप का color आपको देना है यह वाला तो आइड्रोप पर टूल से यह वाला शेप का color आप चेंज कर दीजिए जैसे माल लीजे मैंने यह वाला color ले लिया यह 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 वाला color आ गया यह देखिए चेंज हो गया ठीक है तो इस टैप से आप पर यूज कर सकते हो डिजाइन को डिजाइन पैटरन को यह जो तरीका का यह यहां पर वापस से एक तो तरीका जो मैं मेरे हैन स्टेयं में पर लोगों मैं यही बनाना चाहरा हूँ यह देखिए मैंने ओके कर दिया तो यह एक यूनिक दिखने लग गया तो फ्रेंड्स से इसी टाइप की PSD बैगराउंड अगर आपको खरीदनी है तो मल्टी टेलेंट वीडियो को आप कोल कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ठेंक यू